तो आज हम कंपेयर करने वाले हैं दो ऐसी चीज़ों को जिसकी वजह से हमें दो आइकॉनिक सुपर हीरो देखने मिले। ये चीज़ है Supersoilder serum और Heart Shaped Herb. और फाइनली देखेंगे कि सुपर ह्यूमन बनने के लिए Supersoilder serum ज़्यादा बेटर है या फिर Heart Shaped Herb. अब इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं आपको आज के स्पॉन्सर 1xBet के बारे में बताना चाहूँगा। 1xBet एक बेटिंग साइट और ऐप है जहाँ पर बहुत सारे गेम्स है, जैसे फुटबॉल, बास्केटबॉल, फार्मूला वन और ऐसे बहुत सारे डिफरेंट कैटेगरी के गेम्स जहाँ पर आप कुछ पैसे इन्वेस्ट करके बेट लगा सकते हो और यहाँ से अच्छे खासे पैसे कमा सकते हो। 1xBet के डाउनलोडिंग लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में मिल जाएगी और अगर आप इंटरेस्टेड हो तो डाउनलोड ज़रूर करना। सबसे पहले बात करते हैं Heart Shaped Herb की। तो आज से 2.5 मिलियन साल पहले अफ्रीका के एक हिस्से में वाइब्रेनियम से बना मीटियोर क्रैश हुआ, जिसकी वजह से वहाँ के पेड़ पौधों पर वाइब्रेनियम का असर हुआ। वाइब्रेनियम को पाने के लिए जब पांच कबीले वाले एक दूसरे के साथ लड़ रहे थे, तब एक शमन नाम के वॉरियर ने वाइब्रेनियम से बनी Heart Shaped Herb को खा लिया, जिसकी वजह से उसे super human strength, durability, agility और रिफ्लेक्सेस मिलने के साथ उसके सेंसेस भी काफ़ी ज़्यादा एनहांस्ड हो गए। जब भी कोई वकांडा का राजा बनता है उसे Heart Shaped Herb दी जाती है। अब अगर बात करें Heart Shaped Herb के पावर्स की, तो सबसे पहले तो Heart Shaped Herb कोई मैजिकल हर्ब नहीं है, ये पूरी तरीके से साइंटिफिक है जिस पर वकांडियंस आज भी रिसर्च कर रहे हैं। Heart Shaped Herb की वजह से वकांडा के राजा को जितने भी पुराने राजा थे उनके लाइफ के बैटल एक्सपीरियंस मिल जाते हैं। और क्योंकि वाइब्रेनियम हजारों सालों से वकांडा की ज़मीन पर है, इसलिए वकांडा का राजा एक रिचुअल की मदद से अपने एंसेस्टर्स से कनेक्ट करके बातें कर सकता है और ऐसा ही कुछ तिचाला ने किया था। लेकिन वकांडा में एक रस्म होती है कि अगर किसी को ऐसा लगता है कि वो वकांडा का राजा बन सकता है तो वो पैंथर किंग से फाइट कर सकता है। इस रस्म के दौरान Black Panther से वो सारी पावर्स वापस ले ली जाती है जो उसे Heart Shaped Herb से मिलती है। और अगर कोई वकांडा के राजा को इस बैटल में बीट कर देता है तो वो वकांडा का किंग बन जाता है। Heart Shaped Herb को वकांडा के रॉयल फैमिली हज़ारों सालों से यूज़ करती आ रही है, लेकिन ऑन स्क्रीन सबसे पहले इसे शमन ने डाइजेस्ट किया, फिर तिचाका ने, तिचाला ने भी Heart Shaped Herb को कंज्यूम किया था। इनफैक्ट तिचाला अकेला ऐसा वॉरियर था जिसने राजा बनने से पहले Heart Shaped Herb को खा लिया था। और तिचाला के बाद एरिक किलमोंगर ने इसे खाकर बाकी हर्ब्स को जला दिया। और मे भी हो सकता है कि Black Panther 2 में शुरी फिर से Heart Shaped Herb ढूंढकर या फिर उसे आर्टिफिशियली बनाकर खा ले, लेकिन आगे क्या होगा वो तो हमें Black Panther 2 आने के बाद ही पता चलेगा। लेकिन अब बात करते हैं Supersoilder serum की। तो इस सेरम को 1930s में डॉक्टर अर्स्किन ने बनाया था। हाइड्रा और जोहान स्मिथ के प्रेशर की वजह से डॉक्टर अर्स्किन ने ना चाहते हुए भी Supersoilder serum बना दिया, लेकिन तब ये सेरम पूरी तरीके से रेडी नहीं था। लेकिन फिर भी जोहान ने इस सेरम को अपने ऊपर इंजेक्ट कर लिया, जिसकी वजह से उसे पीक ह्यूमन स्ट्रेंथ, ड्यूरेबिलिटी और नियरली वो सारी पावर्स मिल जाती है जो कैप्टन अमेरिका के पास थी। लेकिन सेरम ने उसके बॉडी का कलर ही चेंज कर दिया। कई साल बाद डॉक्टर अर्स्किन ने फिर से Supersoilder serum को डेवलप किया और इस बार ये सेरम पूरी तरीके से तैयार था। और जब स्टीव रॉजर्स पर इसका एक्सपेरिमेंट हुआ तब वो सक्सेसफुल हो गया।
लेकिन इसी के साथ डॉक्टर अर्स्किन की भी वही मौत हो गई, जिसकी वजह से परफेक्ट Supersoilder serum का फॉर्मूला उन्हीं के साथ खत्म हो गया। और इसीलिए कैप्टन अमेरिका को एक परफेक्ट सुपर सोल्जर बोला जाता है, क्योंकि कैप से पहले और बाद में कई सारे लोगों ने इस सेरम को बनाने की कोशिश की, लेकिन उनसे कभी परफेक्ट सेरम नहीं बना। जैसे डॉक्टर अर्स्किन के मौत के बाद हाइड्रा ने जोला की मदद से Supersoilder serum बनाया, जिसे यूज़ किया था कैप्टन के दोस्त बकी पर। हॉवर्ड स्टार्क ने भी इस सेरम को बनाया था, लेकिन बकी ने उसे मारकर चारों सेरम चुरा लिए, जिसके बाद हाइड्रा ने और चार सुपर सोल्जर बनाए। लगभग 2008 में जनरल रॉस ने ब्रूस बैनर को अपॉइंट किया था Supersoilder serum बनाने के लिए, लेकिन ब्रूस ने इस बार गामा रेडिएशन का यूज़ किया था, जिसकी वजह से एक्सीडेंटली वो हल्क में ट्रांसफॉर्म हो गया। ऐसे ही चलकर जनरल रॉस ने एमिल ब्लोंस्की के बॉडी में सेरम इंजेक्ट किया था, लेकिन हल्क को बीट करने के लिए इतनी पावर काफ़ी नहीं थी, इसलिए वो हल्क का खून अपने बॉडी में इंजेक्ट कर लेता है, जिसके बाद वो एबोमिनेशन बन जाता है। अब ये तो थी Supersoilder serum की हिस्ट्री। अब जान लेते हैं इस सेरम के एडवांटेजेस क्या है। तो सबसे पहले तो सेरम की वजह से सुपर सोल्जर को पीक ह्यूमन एबिलिटीज़ मिल जाती है, लेकिन अगर उनकी will power ज़्यादा हो तो वो अपने पीक ह्यूमन स्ट्रेंथ को सरपास भी कर सकते हैं, जिसका जीता जागता एग्जाम्पल कैप्टन अमेरिका है। कैप ने कई बार अपने फिजिकल बॉडी को इस लेवल पर पुश किया है जो सुपर सोल्जर्स के लिए लगभग इम्पॉसिबल है। सेरम की वजह से सोल्जर्स चाहे जितना भी सस्ता या महंगा नशा कर ले, उन्हें नशा नहीं चढ़ेगा। कैप और बाकी जैसे सुपर सोल्जर्स अपने बॉडी में तीन से चार बुलेट्स खाकर भी जिंदा रह सकते हैं और ये अराउंड 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से भाग सकते हैं। अगर आपको नहीं पता कि 60 किलोमीटर पर आवर की स्पीड कितनी होती है तो बाइक को 60 की स्पीड पर भगा के देखना, सेम स्पीड कैप के पास है। और आखिर में सेरम की वजह से इंसान का जो डिज़ायर होता है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाता है। जैसे रेड स्कल को टेसरेक्ट चाहिए था, लेकिन सेरम ने उसका डिज़ायर इतना ज़्यादा एनहांस कर दिया कि बाद में वो किसी भी हाल में टेसरेक्ट को पाना चाहता था। और ऐसे ही सेरम ने कैप के नेशन को प्रोटेक्ट करने का डिज़ायर को बढ़ा दिया था। बस हल्क है जिसका कोई डिज़ायर हमें आज तक देखने नहीं मिला। तो अब बात करते हैं कंक्लूजन की, मतलब Supersoilder serum ज़्यादा बेटर है या फिर Heart Shaped Herb. तो सबसे पहले तो इन दोनों चीज़ों को कोई भी नॉर्मल बंदा खुद में इंजेक्ट नहीं कर सकता। Supersoilder serum के लिए will power होना बहुत ज़रूरी है और Heart Shaped Herb को खाने के लिए रॉयल फैमिली का ब्लड होना ज़रूरी है। अगर कोई भी एरा गैरा Heart Shaped Herb को खाएगा तो वो उसे डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा, जिसकी वजह से उसकी मौत भी हो सकती है। लेकिन Heart Shaped Herb और Supersoilder serum दोनों अपनी जगह पर बराबर है। दोनों की मदद से एक नॉर्मल ह्यूमन सुपर ह्यूमन बन सकता है। बस Heart Shaped Herb की वजह से वकांडा का किंग अपने पुराने वॉरियर्स के साथ कम्युनिकेट कर सकता है। बाकी जो पावर्स हर्ब और सेरम से मिलती है उसमें कुछ खास डिफरेंस नहीं है। लेकिन एक चीज़ जो Supersoilder serum के पास नहीं है वो है रिफ्लेक्सेस प्रोवाइड करना। कैप्टन अमेरिका के रिफ्लेक्सेस अच्छे हैं, लेकिन ब्लैक पैंथर के रिफ्लेक्सेस ज़्यादा क्विक है एज़ कंपेयर टू कैप। और आप में से काफ़ी सुपर फैंस ये कमेंट कर रहे थे कि क्या होता अगर Captain America Heart Shaped Herb लेता।
तो सबसे पहले तो Captain America heart shape herb को डाइजेस्ट ही नहीं कर पाता, क्योंकि वो रॉयल फैमिली से बिलोंग नहीं करता है। और अगर वो डाइजेस्ट कर भी ले तो उसे वो सारी पावर्स मिल जाएगी जो उसे Supersoilder serum ने दी थी। बस हर्ब की वजह से कैप्टन के रिफ्लेक्सेस पहले से ज़्यादा शार्प और फास्ट हो जाएंगे। बाकी उनके सेंसेस, हियरिंग एबिलिटी, स्ट्रेंथ और ड्यूरेबिलिटी लगभग सेम लेवल पर रहेगी। तो ये था एक छोटा सा कंपैरिजन Supersoilder serum और Heart Shaped Herb के बीच। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि अगर आपको एक दिन के लिए Supersoilder serum मिल जाए और Heart Shaped Herb भी मिल जाए तो आप खुद को सुपर ह्यूमन बनाने के लिए क्या लोगे। और अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना इसी वीडियो देखने के लिए। तो फिलहाल के लिए इतना ही, मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक गुड बाय।